जय श्री राम। आज का विषय है Doctor Jagdishchandra Basu. मनुष्यों की तरह पौधों में भी प्राण है। इस बात को वैज्ञानिक प्रयोगों द्वारा सिद्ध करने वाले Doctor Jagdishchandra Basu का जन्म 30 नवंबर अठारह को फरीदपुर, जो अब बांग्लादेश में है, वहाँ हुआ। उनमें निवास करने वाले भगवान भगवान चंद्र बसु के यहाँ वाम सुंदरी के उदर से हुआ। इनके पिता फरीदपुर के उपदंडाधिकारी थे। इनकी माताजी कोमल स्वभाव की स्नेहमयी स्नेहमयी महिला थी। पिता भगवान चंद्र ने एक पाठशाला प्रारंभ की थी। उसी में जगदीश चंद्र की प्राथमिक पढ़ाई बांग्ला भाषा में हुई। बालक जगदीश अत्यंत तर्क बुद्धि से तर्क बुद्धि का बालक था। प्रश्न उठते, जुगनू क्या है? वह आग है या चमक? हवा क्यों चलती है? पानी क्यों बहता है? आदि प्रश्नों का तांता लगा रहता। घर में रामायण और महाभारत की कहानियाँ सुनाई जाती थी। अपनी वीरता और उदारता के कारण कर्ण उनका आदर्श था। क्रिकेट उनका प्रिय खेल था। अठारह सौ सड़सठ में वह गृहनगर छोड़ कलकत्ता में आ गए। वहाँ सेंट सेंट जेवियर कॉलेज में 1877 में बीए की परीक्षा उत्तीर्ण की। विज्ञान विषय उन दिनों बीए में ही पढ़ाया जाता था। यही फादर लेफांट ने भौतिकी भौतिकी में इनकी गहरी रुचि पैदा की। अब जीव विज्ञान के साथ दूसरा विषय भी प्रियता के साथ जुड़ गया। आगे की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड जाना ज़रूरी था, पर अर्थ आड़े आया। उधर माताजी पुत्र को समुद्र पार जाने देने के पक्ष में नहीं थी, पर पिता भगवान चंद्र ने राशि की व्यवस्था कर पत्नी को भेजने के लिए तैयार कर लिया और 1880 में वह चिकित्सा विज्ञान की पढ़ाई के लिए लंदन रवाना हुए, जहाँ से बीएससी की उपाधि प्राप्त की। कैम्ब्रिज के क्राइस्ट चर्च कॉलेज से प्राकृतिक विज्ञान का अध्ययन किया, जो लैटिन भाषा में पढ़ाया जाता था। ट्रिपोस परीक्षा उन्होंने विशेष योग्यता के साथ उत्तीर्ण की। 1885 में भारत सरकार ने प्रेसिडेंसी महाविद्यालय में पदार्थ विज्ञान के प्राध्यापक नियुक्त हो गए। यहाँ अंग्रेजी की तुलना में भारतीयों को एक तिहाई वेतन दिया जाता था। यहाँ अंग्रेज़ों की तुलना में भारतीयों को एक तिहाई वेतन दिया जाता था, जिसका विरोध करते हुए इन्होंने तीन वर्ष तक वेतन न लेकर अध्यापन किया। अंत में सरकार को समान वेतन देने पर बाध्य कर दिया। वैज्ञानिक शोध लगातार चलता रहा। धन संकट लगातार बना रहा। बेतार सिद्धांत की खोज उन्होंने की, लेकिन इसका श्रेय इटली के वैज्ञानिक मार्कोनी को मिला।
अठारह में बसु ने विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में खोज कर लेख लिखा, जिससे इंग्लैंड की रॉयल सोसाइटी ने इन्हें डॉक्टर ऑफ़ साइंस की उपाधि से सम्मानित किया। गोरी सरकार भारतीयों को पढ़ने के लिए विदेश जाने पर कोई सहायता नहीं करती थी, पर जगदीश चंद्र को अपवाद रूप यात्रा खर्च देने का फैसला लिया। बसु अब विज्ञान की दुनिया में प्रसिद्ध हो चुके थे। भारत में फैले इस अंधविश्वास को बसु ने अपने खोजों से यह सिद्ध कर दिया कि विज्ञान के क्षेत्र में केवल पश्चिमी लोग ही बुद्धि, पश्चिमी लोगों की बुद्धि ही काम करती है। विद्युत चुंबकीय तरंगों को एक स्थान से दूसरी जगह प्रेषित के सफल प्रयोग के कारण रॉयल सोसाइटी अत्यंत प्रभावित थी। कई वैज्ञानिक संस्थानों में के निमंत्रण पर वे फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका और जापान गए और अपनी शोधों का पर भाषण दिए। पेरिस में रडार के प्रयोग का प्रदर्शन किया। जब इंग्लैंड आए तो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में इन्हें प्रोफेसर पद से सम्मानित किया। इनके प्रयोगों का व्यावसायिक उपयोग होने पर जब इन्हें पैसे देने का प्रस्ताव किया, तब बसु ने यह कहकर लेने से मना कर दिया कि ज्ञान किसी व्यक्तिगत की संपत्ति नहीं हो सकती। इंग्लैंड में ही डेवी फैराडे अनुसंधान केंद्र में पेड़ पौधों में में भी जान होती है की खोज कर सभी के सामने प्रदर्शन किया। पेड़ों को भी चिकोटी लेने से कष्ट होता है, जहर देने से मर जाता है। जब सबके सामने एक पेड़ को जहर का इंजेक्शन लगाया और वह निष्प्राण नहीं हुआ तो उन्होंने जान लिया कि यह जहर ही नहीं है। अतः स्वयं पीना चाहा। तभी वहाँ बैठे व्यक्ति ने यह कहकर पीने से रोक दिया कि उसने जहर के रंग का पानी भर दिया था। कैसा था अद्भुत आत्मविश्वास अपनी खोज पर। जब जहर का इंजेक्शन दिया तो कुछ ही देर में पौधे पर उसका प्रभाव हुआ और वह मर गया। सभी से उन्होंने कहा कि इस तथ्य की तरह, इस तथ्य की भारत के लोगों को हज़ारों वर्ष पूर्व ही जानकारी थी। भारत, महाभारत में भारद्वाज और भृगु के संवाद में यह वर्णन आता है। 1902 में 1902 से 1907 तक उनके शोध ग्रंथ living and non living, plant response, cooperative electropsychology प्रकाशित हुए। 1909 में यूरोप तथा 1914 में अमेरिका का दौरा किया। उन्होंने अपने लिखे ग्रंथों का खुद ही प्रकाशन कराया। 1915 में सेवानिवृत्त होने के बाद निवृत्त प्राध्यापक बनकर जीवन भर 1500 माह देने का निर्णय देने का निर्णय ले लिया।
1920 में रॉयल सोसाइटी के फेलो यानी सदस्य पद से गौरवान्वित किया गया। 1922 में अंतर्राष्ट्रीय इंटेलेक्चुअल कोऑपरेटिव कमेटी का सदस्य बनाया गया। 1925 में जेनेवा में विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन से भेंट हुई और 1928 में वियना के अकादमी ऑफ साइंस के वैदेशिक सचिव नियुक्त हुए। सन 1927 में उन्होंने भारतीय विज्ञान कांग्रेस की अध्यक्षता की। कलकत्ता में बसु अनुसंधान संस्थान स्थापित करते समय अपने आपने अपने उद्बोधन में कहा, यह एक प्रयोगशाला नहीं बल्कि मंदिर है। इस संस्थान में वनस्पति व भौतिक विज्ञान का शोध होता है। बसु बांग्ला साहित्य परिषद के अध्यक्ष थे। अपनी पत्नी श्रीमती अबला बसु, जो विज्ञान की छात्रा थी, के साथ पूरे देश में तीर्थ यात्रा की। श्रीमती अबला बसु ने भी कलकत्ता के कन्या विद्यालय कलकत्ता में कन्या विद्यालय प्रारंभ कर स्वयं ही चलाया। वनस्पति विज्ञान की दुनिया में ध्रुव तारे की तरह अटल स्थान प्राप्त प्राप्त करने वाले Doctor Jagdishchandra Basu 23 नवंबर 1937 में इस दुनिया से विदा हो गए। भारत माता की जय।